क्या हाल है दोस्तों, chanakya neeti के पहले अध्याय में तीन चीज़ें पहले ही शुरू के जो श्लोक आते हैं उसमें सबसे पहले तो ये बात कही गई है कि तीन चीज़ें जो हमें हमेशा परेशान करती हैं, किसी विद्वान मनुष्य को भी कष्ट दे सकती हैं। सबसे तीन चीज़ें, पहली क्या, कोई भी मूर्ख शिष्य को शिक्षा देना, ठीक है ना, किसी भी मूर्ख शिष्य को शिक्षा देना। दूसरा, दुष्ट स्त्री का भरण पोषण करना, यानी कि किसी भी ऐसी स्त्री के साथ संबंध बनाना या उसके साथ लिंक में रहना जो करेक्टरलेस हो। थर्ड, किसी दुखी व्यक्ति के साथ, ठीक है। इन तीन ये तीन चीज़ें हमें हमेशा दुख देती हैं। अब इनको थोड़ा छोटा छोटा एक्सप्लेन करता हूँ। मूर्ख वो मूर्ख वो नहीं होता जिसके पास दिमाग कम होता है, मूर्ख वो होता है जो सीखना नहीं चाहता। कि किसी को आप अच्छी बात सिखा रहे हो, वो कह रहा है नहीं नहीं यार ये बात तो मेरे को पता है। और बहुत से मैंने लोग देखे हैं, काफ़ी ज़्यादा दिमाग होता है, सियाने होते हैं, लेकिन वो सीखना नहीं चाहते। आपको सिखाओगे वो आपको बेवकूफ़ साबित कर देंगे। तो ये होते हैं मूर्ख शिष्य। ये नहीं कि जिनमें थोड़ा सा आईक्यू कम है या वो समझदार नहीं है, वो मूर्ख नहीं होता। मूर्ख वो होता है जो सीखना नहीं चाहता। दूसरा, करेक्टर करेक्टरलेस हो गई, यानी कि कोई भी लड़की या कोई भी स्त्री जो करेक्टरलेस है, अगर आप उसके साथ लिंक में रहोगे तो आपकी भी बदनामी होगी। थर्ड, जो हमें chanakya neeti सिखाती है, किसी दुखी व्यक्ति के साथ उसका साथ आपको हमेशा परेशान करता है। दुखी व्यक्ति ये नहीं कि आपका कोई दोस्त दुखी है तो आप उसका साथ छोड़ के चले जाओ। कोई ऐसा व्यक्ति जिसके पास आप जब चले जाओ वो आपको दुखी मिलेगा, जब चले जाओ उसके मुंह से नेगेटिव बातें निकलेंगी। ये हमारे सबकॉन्शियस माइंड पे बहुत ख़राब असर डालती हैं कि अगर कोई इंसान हर टाइम दुखी रहता है, हर टाइम नेगेटिव चीज़ें बोलता रहता है, तो वो इंसान भी आपके लिए अच्छा नहीं है। और ये किसी भी विद्वान, किसी भी अच्छे इंसान के लिए ये सब चीज़ें कष्ट देने वाली होती हैं। और इसके अगले श्लोक आपको अगली वीडियो में मिल जाएंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, शेयर करना अपने दोस्तों का, कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला है। मिलते हैं अगले वीडियो में।